अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और आज मेरी इस वीडियो में हम एंटी antibiotics के बारे में बात करेंगे। antibiotics के बारे antibiotics को तो आप लोग सब जानते ही होंगे। आ, हम किसी भी क्लिनिक जाते हैं या हम किसी भी हॉस्पिटल जाते हैं और हमें किसी भी किस्म की तकलीफ़ होती है तो डॉक्टर हमें फ़ौरन से antibiotics लिख करके दे देते हैं। एंड आफ्टर दैट हमारे अपने घरों में भी antibiotics मौजूद होती हैं, किस्म किस्म की antibiotics हमारे घर में मौजूद होती हैं। antibiotics जो है ना वो हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। बट हम क्या करते हैं, हमें फ़ीवर है, हमें रनिंग नोज़ है, हमें थ्रोट इन्फेक्शन है, हमें स्टमक फ्लू है, हमें किसी भी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, हम फ़ौरन से वो antibiotics खाते हैं। हम फ़ौरन से वो antibiotics की डोसेज़ लेते हैं या वो antibiotics का जो भी एक कोर्स आपको दिया जाता है थ्री डेज़ का या सेवन डेज़ का, हम उसको पूरा करते हैं। और इवन दो हम अपने बच्चों को भी antibiotics देते हैं। हमारे बच्चे दो साल के हैं, तीन साल के हैं, बाज़ बच्चे होते हैं उनको बहुत ज़्यादा थ्रोट इन्फेक्शन हो रही होती है या उनको बहुत ज़्यादा शिकायत होती है कि भाई उनको खांसी हो रही है या उनको नज़ला हो रहा है, तो हम फ़ौरन से क्या करते हैं कि हम अपने बच्चों को एंटीबायोटिक खिलाना स्टार्ट कर देते हैं। ये नहीं कि हम अपने बच्चों को जो भी नेचुरल चीज़ें हैं, जो घर की चीज़ें होती हैं, जो नेचुरल चीज़ें होती हैं, ठीक है, हम अपने बच्चों को वो खिलाएं। हाँ, अगर उसके बाद अगर आपका बच्चा ठीक नहीं हो रहा तो फिर आप किसी ऐसी चीज़ की तरफ जाओ, वो भी डॉक्टर के पास आप जाओ जो कि डॉक्टर आपको बताए कि जी आपको अपने बच्चे को क्या देना है। बट हम इन सब चीज़ों में अपना दिमाग नहीं लगाते, हम खुद से अपने बच्चों को antibiotics देना स्टार्ट कर देते हैं और ख़ुद हम antibiotics खाना स्टार्ट कर देते हैं। antibiotics हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती हैं। एक अरसे तक आप एंटीबायोटिक खाते हो, लेट सपोज़ आप एक आपको किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम है, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने आपको वो एंटीबायोटिक दी, आपने वो एंटीबायोटिक का कोर्स पूरा किया और उसके बाद आप ठीक होने लगे, सही है, आप ठीक होने लगे, नेक्स्ट टाइम आपको अगेन वही प्रॉब्लम आना स्टार्ट हुई तो आप डॉक्टर के पास नहीं गए, आपने अगेन उसी एंटीबायोटिक को खा लिया। तो इस तरीके से वो एंटीबायोटिक हमें असर नहीं करती है। खैर मेरी नज़र में तो antibiotics खाना ही गलत है, क्योंकि मुझे कुछ भी हो मैं कभी भी antibiotics की तरफ नहीं जाती जब तक कि मुझे कोई सीरियस इशू नहीं होता। मुझे कोई सीरियस इशू होता है मैं डॉक्टर के पास जाती हूँ, डॉक्टर को भी मैं कहती हूँ कि देखें अगर ये माइल्ड मेडिसिन से ठीक हो सकता है तो आप मुझे बताइए, अगर नहीं तो उसके बाद आप मुझे एंटीबायोटिक दें, अदरवाइज़ मैं antibiotics नहीं खाऊंगी। इवन दो मैं अपने बच्चे को भी antibiotics नहीं देती हूँ। antibiotics आजकल हमें हर चीज़ में दी जा रही हैं, ठीक है। समटाइम्स ये होता है ना कि हमने antibiotics ली है और वो antibiotics हमें असर क्यों नहीं कर रही हैं, हम ये चीज़ सोचते हैं। वो antibiotics हमें इसलिए असर नहीं करती हैं क्योंकि देखें जी, जो भी चीज़ें हैं, इवन दो हम चिकन खा रहे हैं, किसी भी किस्म का मीट खा रहे हैं, उसमें वाइट मीट हो या उसमें रेड मीट हो, ठीक है, उस वो एनिमल अभी सही से ग्रो भी नहीं किया गया है, ठीक है, और उस एनिमल को इंजेक्ट करके आर्टिफिशियली ग्रो किया जाता है और उसके बाद वो चीज़ हम बाय करके खाते हैं। जो भी मीट होता है, गोश्त होता है, गाय, बकरा, मुर्गी, what ever meat it is ना, तो चिकन को आप लोगों को पता है इंजेक्ट किया जाता है, हर जानवर को आजकल इंजेक्ट किया जाता है और उसको नेचुरल तौर पे ग्रो नहीं होने दिया जाता है। तो जो जानवर को जो चीज़ें इंजेक्ट की जा रही हैं, जानवर को जो दवाई दी जा रही है, उसमें भी पता नहीं कौन सी कौन सी किस्म की उसमें antibiotics होती हैं जो जानवर को देते हैं। तो डेफिनेटली हमारे रोज़ के मामूल में हम मीट भी खा रहे हैं, meat I mean to say कि हम चिकन भी खा रहे हैं, हम बीफ भी खा रहे हैं, इवन दो हम बाहर से दूध भी लेके पी रहे हैं, ठीक है, दूध में कितने किस्म के केमिकल्स होते हैं, वो केमिकल्स भी सारे हमारी body में जा रहे होते हैं। हम antibiotics खाते हैं, एक वक्त तक खाते हैं और एक वक्त के बाद वो antibiotics हमें हार्म पहुंचाना स्टार्ट कर देती हैं। वो antibiotics हमें अंदर ही अंदर, हमें लग रहा होता है कि यार हम ठीक हो रहे हैं ना, ठीक है, बट वो antibiotics अंदर ही अंदर रिएक्ट करती हैं हमारी body के साथ। किस किस्म के उसमें केमिकल्स हैं, केमिकल कंपाउंड्स हैं, किस किस्म की उसमें चीज़ें हैं, इवन दो हम उसका पूरा जो एक मेथड लिखा होता है हम उसको भी पढ़ने को तैयार नहीं होते। बस जी डॉक्टर ने लिख के दे दी है, हमने आंखें बंद करके antibiotics खा खा लेनी है और उन antibiotics के थ्रू हमने अपने आप को ठीक कर लेना है। आप लोग एक चीज़ सोचो कि जो चीज़ हमें बहुत जल्दी ठीक कर रही है उसमें ऐसी क्या चीज़ है कि हमें कोई भी इन्फेक्शन हुआ है या खुदा ना खास्ता हमें कोई भी डिज़ीज़ हुई है, ठीक है, और वो चीज़ हम हमें फ़ौरन से हम खाते हैं, दो से तीन दिन में वो वो चीज़ हमें फ़ौरन से सही कर देती है। तो वो चीज़ क्या हमारी body के लिए अच्छी है? वो चीज़ हमारी body के अंदर जा करके हमारे ब्लड में डिज़ोल्व हो करके हमारे body में वो चीज़ डिज़ोल्व हो करके वो अंदर ही अंदर हमारी body के साथ क्या कर रही है उस चीज़ का हमें आइडिया नहीं होता। बस हमने आंखें बंद कर रही हैं, हमने डॉक्टर ने जो हमें antibiotics दी हैं हमने वो खा ली हैं, ठीक है, या तो हमारे घर में जो antibiotics पड़ी हुई हैं हमने वो खा ली हैं। तो मेरा आप लोगों के लिए यही एक मैसेज है, फॉर गॉड सेक फ़ौरन से antibiotics की तरफ मत जाया करें, क्योंकि antibiotics हमारी हेल्थ हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है। antibiotics हम अपने बच्चों को दे देते हैं, हमारे छोटे बच्चे होते हैं दो साल के, तीन साल के, किसी को खांसी की शिकायत है, किसी को नज़ले की शिकायत है, किसी को फीवर, किसी को मोशन, ठीक है, माएँ फ़ौरन से कहती हैं जान छुड़ाने के लिए। ये वैसे मेरे नज़र में जान छुड़ाना ही हुआ। आप लोग आप लोग जो घर के जो इलाज हैं, ठीक है, होम रेमेडीज़ हैं, ठीक है, हर्बल ट्रीटमेंट्स हैं, आप लोग वो कर सकते हो। हमारे घर में जो जिन स्पाइसेस से हम खाना पकाते हैं, ठीक है, या जो भी चीज़ें हमारे घर में होती हैं, वो चीज़ें अगर हमें नज़ला है, बुखार है, हमारा गला ख़राब है, हमें खांसी है, वो चीज़ें हमें ठीक करती हैं। कितनी सारी ऐसी चीज़ें हमारे घर में जिंजर अवेलेबल होती है, हमारे घर में हनी अवेलेबल होती है, हमारे घर में दस हज़ार किस्म के स्पाइसेस अवेलेबल होते हैं, ठीक है। अगर आप अपने बच्चे को वो ही चीज़ें खिलाएं ना, या आप ख़ुद भी वही चीज़ें यूज़ करें ना, और ख़ास तौर पे अपनी डाइट का प्रॉपर आप लोग ख़याल रखें। जब आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है, आपको वीकनेस फील हो रही है, नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, गला ख़राब है, ठीक है, आप अपनी डाइट का प्रॉपर ख़याल रखें, ठीक है। आप टाइम टू टाइम अपना मील लें, आप टाइम टू टाइम, आप टाइम एक टाइम टेबल बनाइए अपने स्लीपिंग पैटर्न का, अपने खाने का, ठीक है। तो आप देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपकी तबीयत कभी ख़राब होगी नहीं। मेरी तबीयत ख़राब नहीं होती, thanks to God. Once in a blue moon मुझे कभी अगर कोई ऐसा हुआ कि थ्रोट इन्फेक्शन हो गया या रनिंग नोज़ हो गई, हाँ दो चीज़ें मुझे होती हैं जिनसे मैं परेशान होती हूँ। समटाइम्स मुझे माइग्रेन होता है या मुझे डस्ट एलर्जी होती है, बट उस उन चीज़ों के लिए भी ना मैं इन सब चीज़ों की तरफ, दवाइयों की तरफ नहीं जाती। मैं मैं जो हूँ वो देखती हूँ कि यार मेरे घर में क्या चीज़ है और मैं उन्हीं सब चीज़ों को यूज़ करके अपना इलाज करती हूँ। तो आप लोग भी ये कीजिए, अपने डाइट का ख्याल रखिए अगर आप लोगों को कोई मसले मसाइल होते हैं, और फॉर गॉड सेक antibiotics की तरफ फ़ौरन से मत जाया करें, क्योंकि antibiotics ना हमारी हेल्थ के लिए अच्छी है, ना हमारे बच्चों के हेल्थ के लिए अच्छी है, और ना ही हमारे जो घर में माँ बाप हैं, सास ससुर हैं, जो भी बड़े हैं, उनकी हेल्थ के लिए अच्छी है। डॉक्टर्स का क्या काम है? डॉक्टर्स तो कमाने के लिए बैठे हुए हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। आजकल कोई भी इंसान ना, कोई भी डॉक्टर ना आजकल अपनी फील्ड के साथ फील्ड के साथ सीरियस नहीं है। इवन दे इवन दो वो ओथ ले लें, वो कुछ भी कर लें, ठीक है, डॉक्टर इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ पैसे बनाने के लिए बैठे हुए हैं। क्लिनिक्स जो खुली हुई हैं, ठीक है, हमारे नियर बाय क्लिनिक्स जो खुली हुई हैं, वो क्लिनिक्स सिर्फ और सिर्फ पैसे बनाने के लिए खुली हुई हैं। तो बेटर नहीं है कि जब हमें कोई भी मसला होता है तो हम अपनी घर के जो इलाज हैं हम वो करें। जैसे मैं छोटी होती थी, मुझे याद है मुझे खांसी नज़ला ज़ुकाम होता था तो मेरी अम्मी या मेरी नानी, हम लोग डॉक्टर्स के पास फ़ौरन हमें नहीं लेके जाती थी, वो घर में पहले हमारा ट्रीटमेंट करती थी और हम अल्हम्दुलिल्लाह हम उस ट्रीटमेंट से ठीक हो जाते थे। हमें कभी भी हॉस्पिटल्स जाने की या क्लिनिक्स जाने की या antibiotics खाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। बट आजकल मैं ज़्यादातर मदर्स को देख रही हूँ, इवन दो मेरी अपनी फैमिली में कुछ लोग ऐसे हैं, मेरे अपने फ्रेंड सर्कल में कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मैंने बड़ा क्लोजली मॉनिटर किया है कि बच्चे को कुछ भी हो रहा है ना, antibiotics दे देती हैं वो। आप अपने बच्चे को antibiotics मत दें। antibiotics देना ना बच्चे के साथ और अपने साथ और दूसरे लोगों के साथ दुश्मनी निकालने वाली बात है। फ़ौरन से आप लोग गिव अप कर देते हो, आप लोग फाइट नहीं करते हो किसी भी चीज़ के साथ, गिव अप कर देते हो। antibiotics खा लोगे बस वो गिव अप ही हो गया ना एक तरीके से आपका। तो बस मैं इसी बारे में आप लोगों को बताना चाहती थी। मुझे वीडियो ज़्यादा लॉन्ग नहीं करनी है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में चली जाती हूँ और मैं कोशिश कर रही हूँ कि ऐसे छोटी छोटी चीज़ों को लेकर के मैं वीडियो बनाऊँ।
क्योंकि ये भी एक अवेयरनेस का तरीका है और जो लोग सीखना चाहें वो सीख सकते हैं, जो लोग नहीं सीखना चाहें वो लोग इन सब चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं। खैर आगे आप लोग खुद समझदार हो। और बाकी ये है कि कोई भी आपको डॉक्टर आपको कोई दवाई दे रहा है या कोई भी क्लिनिक वाला, इवन दो यहाँ तो डॉक्टर और क्लिनिक की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, जा करके <laughs> पाकिस्तान में तो मेडिकल स्टोर से दवाइयाँ ले लेकर लोग आ जाते हैं। इवन उनके घर में जो दवाइयाँ पड़ी हुई हैं वही दवाइयाँ खाना स्टार्ट कर देते हैं, यार हम इनसे ठीक हो जाएंगे ना, ऐसा नहीं होता। बहुत ही सीरियस इशू हो तो आप लोग जाइए डॉक्टर्स के पास, ठीक है, मेडिकल स्टोर्स वालों के पास मत जाइए, वो कमाने के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है। इवन दो यहाँ पर बहुत सारे डॉक्टर्स भी कमाने के लिए बैठे हुए हैं, तो थोड़ी अपनी जो सोच है ना वो लड़ाइए और हर चीज़ के बारे में पढ़ा करें। हर चीज़ के बारे में नॉलेज अवेलेबल है, हर चीज़ के बारे में लिटरेचर पढ़ा हुआ है। मुझे कोई भी मसला होता है ना, मैं हर चीज़ के बारे में पढ़ती हूँ, मैं फ़ौरन से डॉक्टर के पास नहीं जाती हूँ और अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक भी हो जाती हूँ, कोई भी मसला होता है मुझे। खैर चलिए मैं इस वीडियो को बंद करती हूँ। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए और जो भी मैं बात करती हूँ मेरी इस बात पे गौर कीजिए, क्या मैंने कोई बात गलत की है, आप लोग ख़ुद गौर करें। और कोई भी दवाई ले रहे हैं, कोई भी मेडिसिन कहीं से भी ले रहे हैं, उसको आप पढ़ो, क्योंकि हर मेडिसिन के हर हर दवा के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। हम साइड इफ़ेक्ट्स को पढ़े बगैर हम खुद भी खा लेते हैं, अपने बच्चों को भी दे देते हैं और अपने बुज़ुर्गों को भी दे देते हैं। चलें ठीक है, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखिए। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी टॉपिक पे फिर किसी और दिन आप लोगों से मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, bye, see you, take care, see you in next video. अल्लाह हाफिज़, बाय, टेक केयर।